नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel ED control पर। और मैं आप लोगों के लिए आज एक टॉपिक लेकर आया हूं, आइसोमेट्रिक से orthographic projection सिंपल तरीके से किस प्रकार से बनाया जाता है। तो चलिए वीडियो को देखते हैं।
दिया हुआ है आइसोमेट्रिक ऑब्जेक्ट यहाँ पे दिया हुआ है आपको, और इसी को देखकर क्या करना है, orthographic projection आपको यहाँ पर ड्रॉ करना है। तो किस प्रकार से हम इसको ड्रॉ करेंगे, तो देखिए सबसे पहले हमको क्या करना होगा, दो बेस लाइन खींचना होगा, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। बेस लाइन खींचने से आपको क्या होगा कि ऑर्थोग्राफिक बनाने में इस प्रकार से आप दो बेस लाइन खींचिएगा। सबसे पहले ये देखिए दो बेस लाइन खींच दिए। अब खींचने के बाद आपको क्या करना होगा कि दो लाइन आपको खींचना होगा, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन। तो हॉरिजॉन्टल लाइन और वर्टिकल लाइन कैसे खींचेंगे हम, तो देखिए ये हो जाएगा आपका हॉरिजॉन्टल लाइन, इस प्रकार से बिल्कुल डार्क करके खींचना है आपको, और नीचे से रखकर इसको खींचना है आपको। तो ये हो जाएगा आपका वर्टिकल लाइन। देखिए दोस्तों बहुत आसान है, इस तरह से इसको डार्क करके खींच दीजिएगा। और डार्क करके खींचने के बाद क्या करना है आपको, 10 mm का एक मार्जिन छोड़ना है, ऊपर की ओर भी और नीचे भी आपको 10-10 mm का एक मार्जिन छोड़ना है। इधर भी लेफ्ट में भी और राइट में भी आपको मार्जिन छोड़ना है। इस तरह से देखिए यहाँ पर भी 10 mm ले लिए, यहाँ पर भी 10 mm ले लिए। और इस पे बिल्कुल थिन लाइन में आपको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन खींच देना है, बिल्कुल ही थिन लाइन में, जो आसानी से आपको फिर बाद में मिट जाए। तो इस प्रकार से इसको एकदम बिल्कुल थिन लाइन में आपको खींच देना है, ऐसे लाइन खींच देना है, ये देखिए। और इसके बाद आपको क्या करना है, फिर वर्टिकल लाइन भी आपको इस तरह से खींचना है, जो बिल्कुल ही थिन लाइन होगा। देखिए ये खींच दिए हम, इसमें भी आपको खींच देना है इस तरह से। अब आपको क्या करना है, ये तीन जो लाइन हम लोग चार लाइन जो खींच दिए, अब क्या करना है इसमें, देखिए इसमें आपको आइसोमेट्रिक को अच्छी तरह से स्टडी करना है और इसमें लेंथ, हाइट और ब्रेथ तीन चीज आपको निकालना है। तो हाइट देखिए यहाँ पे दिया हुआ है 39, और फ्रंट का जो डायमेंशन होता है उसको हम लोग लेंथ बोलते हैं, और साइड का जो डायमेंशन होता है उसको हम लोग ब्रेथ बोलते हैं। तो हाइट कितना हो गया आपका 39, 39, और फ्रंट कितना है 40 है, तो फ्रंट मतलब होता है लेंथ, तो लेंथ हो गया आपका 40। और साइड व्यू जो दिया हुआ है तो साइड व्यू आपका ब्रेथ हो जाएगा, तो इसको हम मान ले इसको बोलते हैं ब्रेथ, तो ये कितना हो जाएगा 40, ये भी 40 दिया हुआ है आपका, तो दोनों 40 40 है। अब हमको क्या करना है, तो यहाँ पे आपको ऑर्थोग्राफिक बॉक्स ड्रॉ करना है, जो आपको orthographic projection बनाने में बहुत ही मदद करेगी। और आपको ऑर्थोग्राफिक बॉक्स अगर आप बना लेते हैं तो समझ सकते हैं कि आप आधा orthographic projection बना लिए हैं। तो आपको क्या करना है, कैसे ड्रॉ करना है आपको ऑर्थोग्राफिक बॉक्स। तो सबसे पहले ये हाइट, लेंथ, ब्रेथ हम लोग तीनों तीन चीज निकाल लिए। अब देखिए क्या करना है, तो ये है आपका थर्ड एंगल, इसमें आपको बनाना है 3rd angle projection. Question में लिखा हुआ है draw elevation, side view and plan of the object show below in 3rd angle projection. तो 3rd angle projection में आपको ड्रॉ करना है। और 3rd angle projection में क्या होता है, 3rd angle में जो व्यू आपको जिधर दिख रहा है वो व्यू उधर ही बनता है। मतलब जैसे फ्रंट व्यू आपका लेफ्ट में है तो लेफ्ट में ही बनेगा। तो फ्रंट व्यू आपका कहाँ पर बनेगा, यहाँ पर फ्रंट व्यू बनेगा और यहाँ पर साइड व्यू बनेगा और फ्रंट के ऊपर हमेशा टॉप बनता है। तो फ्रंट व्यू का डायमेंशन देखिए कितना है, तो आपका 40 दिया हुआ है। तो हम क्या करेंगे, इसको 40 माप लेंगे। देखिए यहाँ पे 10, 20, 13, 30 और 40। तो यहाँ पे एक पॉइंट लगा देंगे हम, इस प्रकार से पॉइंट लगा दिए। अब पॉइंट लगाने के बाद साइड का भी माप ले लेंगे, जो साइड का दिया हुआ है कितना, 40 दिया हुआ है, तो साइड का माप हम 40 ले लेंगे पहले। ये देखिए, तो अब यहाँ पे टॉप, अब क्या करना है, इसको, इसको वर्टिकल लाइन खींच देना है आपको। देखिए इस तरह से, अब बिल्कुल ही थिन लाइन में खींचना है, डार्क नहीं करना है आपको। ये देखिए ऐसे वर्टिकल लाइन इधर भी खींच दिए और इधर भी खींच दिए। तो दोस्तों बहुत ही आसानी है, आसान है ये बनाना, आप सीख सकते हैं इसको बना के। तो देखिए यहाँ पे क्या करना है आपको, अब इसका हाइट लेना, ऊंचाई लेना है। तो 39 दिया हुआ है ऊंचाई इसका, यहाँ से हम 39 ले लेंगे। देखिए कितना है, 10, 20, 30 और 9, यहाँ पे 39 हो जाएगा। आप यहाँ पॉइंट लगा दीजिएगा। फिर आपको आना है टॉप का ऊंचाई। तो टॉप का ऊंचाई हम पिछले, आपको पिछले वीडियो में भी बताए थे, याद रखना है आपको कि साइड का जितना भी डायमेंशन होता है टॉप का उतना ही ऊंचाई होता है। तो साइड का डायमेंशन कितना है आपका, 40 है, तो टॉप का ऊंचाई कितना होगा आपका, 40 हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, टॉप की ऊंचाई को इस पॉइंट से टॉप की ऊंचाई को 40 हम माप लेंगे और यहाँ पॉइंट लगा देंगे। अब पॉइंट लगाने के बाद जो पॉइंट आया उस पॉइंट पे हम हॉरिजॉन्टल लाइन खींचेंगे। देखिए इस प्रकार से हॉरिजॉन्टल लाइन खींचेंगे, बिल्कुल ही थिन लाइन में, आपको डार्क नहीं करना है। ये देखिए इस पे खींच दिए और इसको भी हम लोग खींच दिए। तो ये हो गया आपका क्या, ऑर्थोग्राफिक बॉक्स बन गया। इसके एक्स्ट्रा लाइन जो है, एक्स्ट्रा लाइन को आप मिटा दीजिएगा। एक्स्ट्रा लाइन रहने के बाद कंफ्यूजन होता है, आपको कंफ्यूज नहीं करना है इस पे। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, इसको मिटा देंगे। ऐसे मिटा देने के बाद अब क्या करना है आपको, तो ये हो गया आपका ऑर्थोग्राफिक बॉक्स बन गया। अब बॉक्स को, अब इसमें आपको orthographic projection को ड्रॉ करना है। तो देखिए क्या करना है, फ्रंट व्यू को सबसे पहले बनाएंगे। तो देखिए फ्रंट व्यू क्या दिया हुआ है, सीढ़ी नुमा बना हुआ है। देखिए ये, ये पार्ट है आपका फ्रंट व्यू का। तो ये जो पार्ट है इसको आपको ड्रॉ करना है यहाँ पर फ्रंट व्यू पे, यहाँ पे। तो यहाँ ड्रॉ कैसे करेंगे, तो देखिए ये 39 ऊंचाई दिया हुआ है, यहाँ से 39 मेरा हाइट है, ये है ही। इसके बाद ये जो है 40 है, तो यहाँ से यहाँ 40 मेरा है।
अब देखिए ये जो है ये कितना है, थर्टीन का दिया हुआ है। देखिए यहाँ थर्टीन है, यहाँ थर्टीन है, फिर यहाँ भी थर्टीन है और यहाँ भी थर्टीन है। मतलब तीन भाग में आपको जो थर्टी नाइन जो दिया हुआ है उसको तीन भाग में, तीन भाग में आपको डिवाइड करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम थर्टी नाइन को डार्क कर देंगे, क्योंकि वो हमको क्लियरली नजर आ रहा है, दिख रहा है, तो हम उसको डार्क कर देंगे। इसको हम डार्क कर दिए ऐसे, ये देखिए दोस्तों डार्क कर दिए। डार्क करने के बाद फोर्टी जो दिया हुआ है आपका, फोर्टी को भी क्या करना है, आपको डार्क कर देना है। ये देखिए फोर्टी को डार्क कर दिए। अब क्या करना है आपको, थर्टीन ऊपर लेके जाना है, थर्टीन तेरह एम एम। तो आपको थर्टीन ऊपर लेके जाना है, थर्टीन माप लेना है यहाँ पे देखिए, और पॉइंट लगा देना है, ऐसे पॉइंट लगा दिए हम, ठीक है। इसको डार्क कर दीजिए क्योंकि वो क्लियर दिख रहा है, यहाँ से यहाँ क्लियर दिख रहा है। अब आपको क्या करना है कि यहाँ से भी आपको थर्टीन लेके जाना है, फिफ्टीन लेके जाना है, पंद्रह, देखिए यहाँ पे पंद्रह दिया हुआ है तो आपको पंद्रह लेके जाना है, फिफ्टीन लेके जाना है। तो कैसे करेंगे हम फिफ्टीन, तो उसको, उसको खींचने के लिए आपको क्या करना है, हॉरिजॉन्टल लाइन खींचना है। तो हॉरिजॉन्टल लाइन हम कैसे खींचेंगे, किसी एक रेखा पे आपको क्या करना है, सेट स्क्वायर को बैठा देना है और इसको थिन लाइन में, बिल्कुल थिन लाइन खींचना है। अभी मापे नहीं है इसलिए थिन लाइन खींचे हैं। अब इसमें क्या करना है आपको फिफ्टीन, पंद्रह एम एम इसको माप लेना है, पॉइंट लगा देना है। देखिए यहाँ पंद्रह एम एम हो गया तो यहाँ पॉइंट हम लगा दिया और इसको डार्क कर देना है आपको, क्योंकि वो रेखा जो है आपको क्लियर नजर आ रहा है। फिर आपको क्या करना है, ऊपर की ओर लेके जाना है, तो नाइन्टी, आपको नाइन्टी डिग्री में सेट स्क्वायर को बैठाना है ऐसे देखिए, और इसको ऊपर लेके जाना है ऐसे। कितना एम एम, तो तेरह एम एम, तेरह एम एम इसको माप लेना है, आप माप लीजिए तेरह एम एम, यहाँ से थर्टीन एम एम, टेन हो गया यहाँ, टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, तो यहाँ थर्टी पॉइंट, पॉइंट आ गया यहाँ पे। अब क्या करना है आपको, तो देखिए फिर से आपको हॉरिजॉन्टल लाइन खींचना है। तो हॉरिजॉन्टल लाइन हम कैसे खींचेंगे, ये देखिए यहाँ से खींचना है ऐसे, ऐसे खींच दी। उसको भी आपको क्या करना है, पंद्रह एम एम मापना है, फिफ्टीन एम एम मापना है। तो यहाँ देखिए पंद्रह एम एम दिया है, बाद बाकी जितना बचा है उसको आपको क्या करना है, नाइन्टी डिग्री पे आपको ऊपर लेके जाना है। तो नाइन्टी डिग्री कैसे खींचेंगे, किसी एक रेखा पे आपको बैठा लेना है ऐसे सेट स्क्वायर को, और सेट स्क्वायर को सेट करके इस पर खींच देना है ऐसे, ये देखिए। अब बिल्कुल उसको डार्क कर देना है, तो आप डार्क कर सकते हैं ऐसे, ये देखिए आपको डार्क अच्छी तरह से करना है, देखिए ये देखिए हो गया। अब एक्स्ट्रा लाइन को आपको क्या करना है, मिटा देना है। बहुत आसान है दोस्तों, आप लोग घर में इसको बैठ के आराम से ट्राई कर सकते हैं, बैठ के बना सकते हैं, बहुत ही इजी है। देखिए ये फ्रंट व्यू आपका कंप्लीट हो गया। अब फ्रंट व्यू बनाने के बाद आपको आना है साइड व्यू पर। अब साइड व्यू में देखिए क्या क्या दिखता है। तो इधर से जब हम इस ऑब्जेक्ट को देखेंगे, ये isometric projection को देखेंगे, तो आपको सबसे पहले ये दिखेगा और ये दिखेगा और ये वाला दिखेगा, मतलब सीढ़ी टाइप से आपको बनाना है। तीन रेक दिया हुआ है, थर्टीन का, थर्टीन एम एम ऊंचाई है इसका। देखिए यहाँ से ये भी थर्टीन है, ये भी थर्टीन है। तो यहाँ पे आपका क्या है, देखिए ये साइड व्यू है। साइड व्यू में आपका कितना हाइट है, थर्टी नाइन है। थर्टी नाइन है तो तीन भाग में इसको डिवाइड कर देना है। तो आपको तीन भाग में तेरह तिया उनचालीस, आपको तीन भाग में इसको डिवाइड कर देना है। तो देखिए यहाँ पे हो गया आपका ग्यारह बारह तेरह, यहाँ हो गया। फिर छब्बीस पे आ जाइए तो पच्चीस है यहाँ, यहाँ छब्बीस हो गया, तो तीन भाग में ये डिवाइड हो गया। डिवाइड होने के बाद इसको क्या करना है, हॉरिजॉन्टल लाइन पे मिला देना है। बिल्कुल देखिए इसके अनुसार से ही मिलेगा ये। ये देखिए बहुत आसान है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे आपको इसको मिला देना है, ऐसे मिल जाएगा ये। देखिए तीनों भाग बन गया, ये वाला, ये वाला और ये वाला, तीनों भाग यहाँ, एक दो तीन, तीनों भाग बन गया। अब इसको डार्क कर देंगे हम, बिल्कुल ही डार्क कर देना है आपको। यहाँ पर भी आपको डार्क कर देना है और इधर भी डार्क कर देना है, ऐसे डार्क कर देना है तीनों को, इसको भी डार्क कर देना है। ये देखिए तीनों डार्क हो गया। और एक्स्ट्रा लाइन को आपको बीच बीच में मिटाते रहना है दोस्तों, क्योंकि एक्स्ट्रा लाइन बहुत कंफ्यूजन पैदा करता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है और एक्स्ट्रा लाइन को मिटा देना है ऐसे। देखिए तेरह तेरह का हो गया, ये इस पे तेरह लिख सकते हैं आप डायमेंशन लाइन दर्शा के। ये देखिए हो गया। अब आपको आना है टॉप पर। तो टॉप व्यू में कैसे बनेगा, तो हम पिछले वीडियो में भी आप लोग को बताए थे कि फ्रंट व्यू से लेकर ही टॉप व्यू बनता है। तो फ्रंट इधर है आपका, तो फ्रंट से ऐसे बनेगा टॉप, मतलब इसके सीध में आपको टॉप को बनाना है। तो कैसे बनेगा, बिल्कुल इसके सीध में आपको ऐसे खींच देना है लकीर। देखिए आप इसको सेट स्क्वायर को बैठा के खींच सकते हैं। सेट स्क्वायर को बैठाना बहुत ही जरूरी है, नहीं तो आपका गलती हो जाएगा। तो आपको सेट स्क्वायर बैठा के खींचना है। ये देखिए बिल्कुल उसी के सीध में खींचना है। ये देखिए एक हो गया, दो हो गया, तो एक दो तीन, तीन कॉलम बन गया। ये वाला कॉलम, ये वाला कॉलम और ये वाला कॉलम। टॉप से देखने के बाद ये दिखेगा, ये दिखेगा और ये दिखेगा। और इसको क्या करेंगे हम, डार्क कर देंगे, बिल्कुल डार्क कर देना है आपको।
इस तरह से इधर भी डार्क कर देना है। ये देखिए, ये सब भी डार्क कर देना है आपको, तब वो क्लियरली आपको दिख रहा है। मतलब जो लाइन आपका डार्क हो रहा है तो वो लाइन आप समझिए बिल्कुल क्लियरली आपको नजर आ रहा है, इसलिए हम उसको डार्क कर रहे हैं। तो दोस्तों डार्क नहीं, डार्क नहीं करने से आपका नंबर कट जाएगा, इसलिए आपको डार्क करना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। एग्जामिनेशन में भी आपको डार्क करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है डार्क करना। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, तो यहाँ पर टॉप व्यू आपका कंप्लीट हो गया। इसको हम एक्स्ट्रा लाइन जो है इसको हम मिटा देंगे। ये देखिए ये एक्स्ट्रा लाइन है, इसको आप मिटा दीजिए, एक्स्ट्रा लाइन को मिटा दीजिए आप। ये देखिए, तो देखिए ये आसानी से समझ में आया आपको। देखिए यहाँ पे ये आपका फ्रंट व्यू हो गया, शुरू से समझा रहे हैं आपको। ये फ्रंट व्यू हो गया, ये हो गया आपका, लिख देते हैं यहाँ पे, आपको समझ में आएगा। ये हो गया आपका फ्रंट व्यू, ये हो गया साइड व्यू, और ये हो गया आपको टॉप व्यू। देखिए आप लोग अभी क्वेश्चन देखते होंगे, क्वेश्चन में लिखा हुआ है draw elevation, side view and plan. तो देखिए एलिवेशन फ्रंट व्यू का ही नाम होता है एलिवेशन, इसी को हम लोग एलिवेशन भी बोलते हैं, इसका नाम एलिवेशन भी होता है। और प्लान जो दिया हुआ साइड व्यू, तो समझ ही रहे हैं कि साइड व्यू साइड व्यू को ही बोला जाता है। एंड प्लान, प्लान जो दिया हुआ है टॉप व्यू को हम लोग प्लान बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर देखिए टॉप व्यू बन गया, ये फ्रंट व्यू बन गया, ये साइड व्यू बन गया। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, ऑर्थोग्राफी आसान तरीका से बना सकते हैं। आपको बहुत ही इजी लगेगा बनाने में। तो दोस्तों ट्राई कीजिएगा इसको घर में। तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो अच्छा लगेगा तो आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.